हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सभी लोग बढ़िया होंगे, मैं भी बहुत बढ़िया। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि ट्रैकमैन की जो जॉब प्रोफाइल है, ट्रैकमैन में क्या-क्या काम होता है, ट्रैकमैन की पोस्ट पर हम कौन-कौन से काम करते हैं, उस पर मैं आपको बताऊंगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स डिमांड कर रहे थे कि सर इस पोस्ट को विस्तार से बताइए कि इस पोस्ट में हमें काम क्या करना होता है, तो उस पर हम बात करेंगे। मैं आपको बिल्कुल शुरू से लेके एंड तक बताऊँगा, एक एक पॉइंट आपको क्लियर हो जाएगा, है ना, और बिल्कुल डिटेल में बताऊंगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि एक लाख तीन हज़ार वैकेंसी में से करीब इकतालीस हज़ार वैकेंसी ट्रैकमैन की है। तो ज़्यादातर कैंडिडेट्स को ना चाहते हुए भी वो ट्रैकमैन की पोस्ट देंगे। तो उस कंडीशन में क्या करें, उसके उस कंडीशन में आप अवेयर रहें, उस काम को करने के लिए तैयार रहें और थोड़ा प्रॉपर माइंड सेट कर लें कि मुझे जब तक इस नौकरी में रहना है तब तक मुझे इस नौकरी को डील कैसे करना है, उसके बाद मुझे साथ-साथ तैयारी भी करनी है और आगे बढ़ना है। तो अब ध्यान से सुनिए, ट्रैकमैन में क्या होता है, ट्रैक मेंटेनर फोर ग्रेड, आप track, track maintainer fourth grade में आप जाओगे, 1800 आपका ग्रेड पे रहेगा, है ना, सैलरी तो आप जानते ही हैं। उसमें क्या होगा, आपको जो भी स्टेशन अलॉट होगा, मान के चलो आपको कोटा डिवीज़न में रामगंज मंडी अलॉट हुआ है ना, तो रामगंज मंडी में मान के चलो आपकी यूनिट, आपको यूनिट नंबर 5 मिली, तो आपकी यूनिट में बहुत सारे लड़के रहेंगे, बहुत सारा स्टाफ रहेगा, उसको आप ग्रुप भी कह सकते हो, गैंग भी कह सकते हो। करीब 10, 15, 20, 25, करीब 40 लोगों तक का स्टाफ होता है एक यूनिट में, बहुत सारे लोग होते हैं, ठीक है। तो उसमें सबको अलग-अलग काम अलॉट किया जाता है। जब आप 1800 ग्रेड पे पर जाएंगे ना, तो सबसे पहले आपकी ट्रेनिंग होगी 28 दिन की, करीब 1 मंथ की, कभी 15 दिन की होती है, कभी 7 दिन की होती है। वैसे स्टार्टिंग में इनिशियल ट्रेनिंग 1 मंथ की होती है, 28 दिन की। फिर रिफ्रेशर की ट्रेनिंग होती है, वो आपको 7-7 दिन के लिए बुलाते रहते हैं, है ना। तो 28 दिन की जब आपकी ट्रेनिंग होगी तो उसमें क्या होगा, आपको पूरा सिखाया जाएगा कि काम क्या होता है, पूरा टेक्निकल बातें, हर एक चीज़ आपको सिखाई जाएगी। जब 28 दिन की आप ट्रेनिंग करके जाएंगे तो यहाँ पर आपको 3 तरीके से काम करना होता है। सबसे पहला होता है जो कि मॉर्निंग ड्यूटी पे सुबह 6 बजे से लेकर 4 बजे तक की ड्यूटी के टाइम से जाते हैं, वो कहलाते हैं की मैन, है ना। वो 2400 ग्रेड पे वाले होते हैं। लेकिन अगर आपकी ट्रेनिंग हो गई है ना और वो छुट्टी पर है तो उसकी जगह आपको भेजा जा सकता है। तो की मैन का काम छः बजे, सुबह 6 बजे से लेकर 4 बजे तक का होता है, जो कि सेक्शन चेक करता है। सेक्शन मतलब पटरियों पर ट्रैक पर चलता है और ट्रैक को चेक करता है कि कहीं पर फ्रैक्चर तो नहीं है, कहीं ट्रैक टूटा हुआ तो नहीं है, कहीं पर चाबी तो नहीं खुली है। चाबी मतलब आपने देखा होगा ट्रैक पर वो जलेबी के आकार की कुछ लोहे की चाबियां ठुकी हुई होती है, उसको चाबी बोलते हैं। तो वो खुली तो नहीं है, उसको चेक करते हैं, पूरा सेक्शन चेक करते हैं, कहीं पर ट्रैक तो टूटा नहीं है। ये की मैन का काम होता है। एक होती है सुबह 8 से 5 बजे तक की ड्यूटी, जिसको आप गैंग में या ग्रुप में ड्यूटी बोल सकते हो, जो कि मॉर्निंग ड्यूटी होती है। उसमें आपको सभी लोगों को टास्क दिया जाता है कि आपको ये काम करना है। अब ट्रैकमैन में काम क्या होता है, तो ट्रैकमैन में ये काम होता है कि जैसे मान के चलो आपने टू व्हीलर फोर व्हीलर की सर्विसिंग देखी होगी ना, उसी तरीके से आपको ट्रैक की सर्विसिंग करनी होती है। ट्रैक में कुछ भी टूटा फूटा है, कुछ भी कमी है, कहीं पर कोई प्लेट लगनी है, इमरजेंसी प्लेट लगनी है, कहीं के नट बोल्ट स्क्रू खुले हैं, कहीं पर ऑयलिंग ग्रीसिंग होनी है, पूरा मेंटेनेंस रिपेयरिंग आपको करना होगा, है ना, उस शिफ्ट में, सुबह आठ से पाँच की शिफ्ट में। और तीसरी होती है नाइट ड्यूटी। तो नाइट ड्यूटी कुछ कंडीशन में चलती है, जैसे कहीं पर बहुत बड़े बड़े ब्रिज हैं, है ना, तो बरसात में वहाँ पर चलेगी कुछ दिनों के लिए, बहुत ज़्यादा बारिश होगी नाइट, और ठंड में तो नाइट ड्यूटी चलती ही है, जो कि रात के ग्यारह बजे से सुबह सात बजे तक होती है। उसमें आपको बहुत अलर्ट रहना पड़ता है। अलर्ट रहने से मतलब कि बहुत सारी गाड़ियाँ रात में निकल रही हैं तो आपको अलर्ट रहना पड़ेगा, आपको कहीं पर सोना नहीं है। साथ ही साथ रात में आपको चेक करना पड़ता है पूरा सेक्शन, कहीं पर ट्रैक तो नहीं, आ, मतलब ट्रैक में कहीं कुछ टूटा तो नहीं है, कुछ पटरी में ख़राबी तो नहीं है, सेक्शन में कहीं चाबियाँ तो नहीं खुली, बहुत सारी चीज़ें आपको चेक करनी होती हैं, पूरा सेक्शन चेक करना होता है। तो तीन तरीके से ड्यूटी हो गई। मॉर्निंग में की मैन होता है, रात में आप कह सकते हो नाइट पेट्रोलिंग करनी होती है, और दिन में होती है गैंग की ग्रुप की नौकरी। तो नाइट पेट्रोलिंग केवल ठंड के मौसम में होती है और ब्रिज पर भी कभी बरसात में भी कुछ दिन के लिए हो सकती है, और पूरे टाइम नहीं होती नाइट पेट्रोलिंग। बाकी जो ग्रुप की नौकरी है वो आपको पूरे बारह महीने करनी पड़ेगी। और की की मैन हर रोज़ ड्यूटी पर जाता है तो उसके लिए एक बंदा फिक्स होता है, या फिर जब वो छुट्टी पर रहेगा तो कोई ना कोई जाएगा, ठीक है। तो ये प्रॉपर काम होता है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो अब कह रहे होगे कितने घंटे की ड्यूटी आवर्स होती है, आठ घंटे की, बारह घंटे की। तो देखिए, आप सुबह आठ से पाँच तक जाएंगे, उसमें डिपेंड करता है अगर आप मेन लाइन पर हैं, मेन लाइन मतलब जहाँ पर बहुत सारी ट्रेनें दोनों साइड से निकलती हैं, वहाँ पर आपको सुबह आठ से पाँच बजे तक रहना पड़ेगा। काम का भी थोड़ा लोड होता है और हर चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है कि कहीं पर कोई मतलब ट्रेन आ रही है तो आप अलग हो जाए, है ना, फ़ोन पर बात ना करें लाइन पर, बहुत सारी चीज़ें चेक करनी होती हैं। और अगर आप खुशकिस्मत वाले हैं, आपको सिंगल लाइन मिली, सिंगल लाइन मतलब जहाँ पर केवल एक ही ट्रेन गुजरती है एक टाइम पर, दूसरी साइड से ट्रेन नहीं आ रही, वहाँ पर काम कम होता है, वहाँ पर आपकी छुट्टी जल्दी भी हो सकती है, है ना। ज़रूरी नहीं कि वैसे तो पाँच बजे का टाइम है, लेकिन कभी अगर काम जल्दी हो गया तो आप जल्दी आ सकते हैं, लेकिन ऑफिशियल लेवल पर पाँच बजे तक ही ड्यूटी है, लेकिन वहाँ पर काम थोड़ा कम होता है, वर्कलोड कम होता है, ठीक है। बस ट्रैकमैन की नौकरी का फ़ायदा ये है कि आपको छुट्टियाँ आसानी से मिल जाती हैं, क्योंकि इसमें ग्रुप में बीस पच्चीस बंदे होते हैं तो दो चार पाँच बच दो चार पाँच कैंडिडेट नहीं भी आएंगे ना तो क्या फ़र्क पड़ता है, बाकी लोग काम कर लेंगे, उस हिसाब से उनको इतना काम दे देंगे, ज़्यादा लोग होंगे तो ज़्यादा काम दे दिया जाएगा, ठीक है। तो मेन लाइन में थोड़ा ज़्यादा काम होता है, वर्कलोड ज़्यादा होता है, सिंगल लाइन में थोड़ा काम कम होता है। अब वो डिपेंड करता है कि आपको कौन सा स्टेशन मिलेगा। और एक लाख तीन हज़ार वैकेंसी में से करीब इकतालीस हज़ार ट्रैकमैन की पोस्ट है, तो ना चाहते हुए भी आपका प्रेफरेंस नहीं भी होगा ना, तब भी वो आपको देंगे और आपको करना पड़ेगा। इसके साथ साथ जितना भी टाइम बचता है आपको प्रॉपर रेस्ट में या छुट्टियों में या फिर ड्यूटी करने के बाद जितना भी टाइम बचता है उसमें आप पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए और आगे बढ़ने के प्रयास करते रहिए। क्योंकि रेलवे का आप रिकॉर्ड उठा कर देखेंगे ना तो जो पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं अगर उनको ट्रैकमैन की पोस्ट मिल जाए तो वो सबसे ज़्यादा इससे निकल कर बड़ी पोस्ट पर या दूसरे डिपार्टमेंट में पहुंच जाते हैं, क्योंकि वो खुद से मोटिवेट होते रहते हैं, वो सेल्फ मोटिवेट होते हैं, उनको किसी की ज़रूरत नहीं होती।
तो यही काम है और काम हार्ड है कि नहीं है तो काम थोड़ा सा हार्ड है, लेकिन आप कर सकते हैं। एक दो तीन घंटे अगर आपको मेहनत करनी पड़े तो आप कर सकते हैं। उसमें आप बीच ड्यूटी में फ़ोन भी यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा ब्रेक भी ले सकते हैं, कंटिन्यू वर्क नहीं होता है ना। प्रॉपर अगर आपको थक गए हैं तो रेस्ट भी कर सकते हैं, कोई आपको रोक टोक नहीं करेगा, आराम से काम कर सकते हैं। बस जो आपको टास्क दिया जाता है वो आपको लेकिन करना होता है। अगर किसी दिन आप नहीं भी कर पाए तो आपके जो सपोर्ट में ग्रुप में, और यहाँ पर ग्रुप में काम होता है तो बहुत सारे लोग आपकी हेल्प कर देंगे, डरने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। तो आपकी हेल्प भी हो जाएगी। और इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो उसमें छुट्टियाँ सबसे ज़्यादा मिलती हैं, जब भी आपको घर जाना हो घर जाने को मिलता है। बहुत कुछ इसके फ़ायदे भी हैं और आप पढ़ते रहिए, है ना, डिमोटिवेट नहीं होना इस नौकरी से। कुछ लोग, कुछ स्टूडेंट कमेंट कर रहे कर रहे थे कि मुझे अपना घर बनवाना है या कुछ भी घर के खर्चे हैं, घर में किसी की शादी करनी है, तो तीस हज़ार के करीब सैलरी मिलेगी। अट्ठाईस से पच्चीस से तीस के बीच में वेरी करती है। टी ए वी ए बनेगा तो तीस प्लस भी हो जाती है और कुछ ड्रेस अलाउंस वगैरह और भी चीज़ आएंगी तो भी आपको तीस प्लस मिलेगा। ट्रेनिंग में आपको पैंतालीस हज़ार मिलेगा। तो I hope आप वीडियो को पूरा समझ गए होंगे, प्रॉपर समझ गए होंगे। मैंने मैंने पूरी डिटेल देने की कोशिश की है। दो बातें और, एक होता है वो पानी वाला, मतलब ग्रुप में जो एक लड़का होगा उसमें से किसी एक को पानी वाला बना दिया जाएगा, तो वो पूरे ग्रुप को केवल पानी पिलाएगा, उसको कोई काम नहीं करना पड़ता है। और एक वाटरमैन होता है कॉलोनी का, जो रेलवे कॉलोनी होती है जहाँ पर रेलवे क्वार्टर्स बने होते हैं, वहाँ पर उसका काम केवल पानी की सप्लाई को चेक करना होता है कि टंकियों में पानी आ रहा है, पानी ख़त्म तो नहीं हो गया। तो कुछ ऐसे भी टास्क हैं। कुछ लोग ऑफिस में भी लग जाते हैं, कुछ लोग ट्रॉली मैन होते हैं। हाँ, एक चीज़ मैं बताना भूल गया था, जो ट्रॉली मैन होते हैं वो पी डब्ल्यू I मतलब परमानेंट वे ऑफ इंस्पेक्टर के साथ ट्रॉली पर चलते हैं, उनका काम कुछ नहीं रहता। साहब को पूरा सेक्शन, पूरा एरिया जित जिस रेंज में वो पोस्टेड है वो चेक कराने का काम होता है। तो I hope आप सारा कुछ समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा, बढ़िया लगा तो दूसरे लोगों तक शेयर करिए। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, बाय।